अगर आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और JoSAA Counseling में पार्टिसिपेट कर रहे हो तो आपके पास एक वैलिड st certificate होना चाहिए। या आप देखोगे कि जो JoSAA की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे अगर आप आओगे तो इसके जो इन्फॉर्मेशन में बिजनेस रूल्स को अगर आप डाउनलोड करोगे तो इसमें क्लियरली मेंशन्ड है कि यहाँ पे आपके पास जो है वो एक सर्टिफिकेट होना चाहिए N I T plus system के लिए। इवन ये आई I T के लिए वैलिड है कि आपके पास st certificate होना चाहिए। और देखो st certificate के लिए जो है वो कुछ ऐसा नहीं है कि एक अप्रैल के बाद बना होगा या फिर पहले बना होगा। पहले बना हुआ होगा फिर भी वैलिड है, बाद में बना हुआ होगा फिर भी वैलिड है। एससी और एसटी के लिए ये चीज़ें वैलिड नहीं होती हैं क्योंकि इनका जो है वो इनकम से कोई लेना देना नहीं रहता है। तो इसलिए जो है वो st certificate अगर आपका पुराना भी है और जो फॉर्मेट पे है उसमें मैच कर रहा है तो कोई भी इशू नहीं है। आप सर्टिफिकेट का फॉर्मेट JoSAA के काउंसलिंग के वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हो। सर्टिफिकेट फॉर्मेट पे आप जाओगे तो यहाँ पे जो है वो एक पेज ओपन होके आएगा और इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हुए हैं। तो आप जो है वो यहाँ पे आप देखोगे कि form S C S T पे लिखा गया हुआ है। इस पर आप जैसे ही टैप करोगे तो आप जो है वो एक सर्टिफिकेट का पेज खुल के आएगा, कुछ ऐसा एक पेज होगा और इसमें जो है वो एससी और एसटी का दोनों स्लैश करके दिया गया हुआ है, लेकिन जो है वो इसमें एसटी की सर्टिफिकेट आपके लिए हंड्रेड परसेंट वैलिड है। तो आप जो है वो आपके सर्टिफिकेट में एससी की चीज़ें नहीं होंगी। तो एक पेज का फॉर्मेट होता है, इसी पे आपका सर्टिफिकेट बना होगा। और ध्यान रखना है कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो रेवेन्यू ऑफिसर के रैंक से नीचे नहीं हो बन, ना बना हुआ हो, यानी कि तहसीलदार, सर्कल ऑफिसर, रेवेन्यू ऑफिसर, इन सभी के रैंक से आपका जो है वो सर्टिफिकेट बना हुआ हो, ताकि आपको कोई भी आगे लेटर स्टेजेस में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और अगर आपको नहीं पता है कि सर्टिफिकेट कैसे बनती है तो इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना दिया है, आप उसे चाहे तो चाहे तो ज्वाइन कर सकते हो। एक बात और कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो इंग्लिश में होना चाहिए या फिर हिंदी में होना चाहिए। अगर आपका सर्टिफिकेट इंग्लिश या हिंदी को छोड़ के अदर लैंग्वेज में है तो आप उसे ट्रांसलेट करवा लो, वरना आपको ड्यूरिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसा जो है वो JoSAA के बिजनेस रूल्स में लिखा गया हुआ है। अब एक बात और कि यहाँ पे जो है वो अगर आप आप जो है वो अगर चाहते हो डाउट्स और क्वेरी अपनी क्लियर करना तो एक मैंने टेलीग्राम का ग्रुप बना दिया है जिसमें अराउंड टू थाउजेंड स्टूडेंट्स हैं और आप अपनी क्वेरीज यहाँ पे डिस्कस कर सकते हो स्टूडेंट्स के साथ। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आप टेलीग्राम पे जाकर सर्च करोगे JoSAA and C S A B तो यहाँ पे आपको जो है वो ये ग्रुप आ जाएगी, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। ओके, अब देखो यहाँ पे जो है वो इस सर्टिफिकेट का फॉर्मेट को पे ही आपका सर्टिफिकेट बना होना चाहिए ताकि आपको कोई भी इशू ना हो। और अगर कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना।
और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप जो है वो आचार्य प्रशांत की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है और अगर आप उसको सटीक सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप इनके वीडियोस देख के आपको काफ़ी क्लैरिटी आएगी। आप इनके ऐप पे भी जा सकते हो, आचार्य प्रशांत ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा। इनके चैनल पर आप देखोगे तो लगभग जो है वो चार करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो जुड़ चुके हैं और इनकी जो वीडियोज़ होती है वो डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होती है, जो कि काफ़ी जो है वो आपको इंसाइटफुल एजुकेशन यहाँ पे मिलता है। तो आप जो है वो इनकी वीडियोस और ऐप को एक बार ज़रूर देखना, नाम याद जरूर कर लो, आचार्य प्रशांत।